दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel top teachers coaching classes में। आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ज़रूरत है आज बज़्म अमल सजाने की, उठ और उठकर बदल दे फ़िज़ा ज़माने की। स्टूडेंट प्लीज़ इस लाइन पर गौर कीजिए कि ये बात क्या है, ये आपको एक मोटिवेट करने की बात है। सो प्लीज़ जैसी लाइन है वैसा हमें काम करना है। उठ और उठ कर बदल दे फ़िज़ा ज़माने की, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाने हैं और हमें फ़िज़ा को बदलना पड़ेगा। तो आइए मैं लेकर आई हूँ आज आपके लिए बालविकास पार्ट 4। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सो चलिए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, निम्नलिखित में से क्या मानव की जान ज्ञानेंद्रिय नहीं है? सो ऑप्शन है इसका ए गला, बी नाक, सी आँख और डी जीभ। हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स। इसका करेक्ट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए गला इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले ऑप्शन की ओर, क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड, विकास की सबसे जटिल अवस्था है। ऑप्शन ए शैशव काल, बी किशोरावस्था, सी युवा प्रौढ़ावस्था, डी वृद्ध प्रौढ़ावस्था। हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स कि जो विकास की सबसे जटिल अवस्था है, ऑब्वियसली आप जानते हो वो कौन सी अवस्था है, किशोरावस्था। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, मानव का विकास निम्न में से किस पर निर्भर होता है? ऑप्शन ए उसकी वृद्धि पर, बी उसके वातावरण पर, सी उसकी बुद्धि पर, डी उसकी वृद्धि तथा वातावरण से मिलने वाली परिपक्वता पर। सो, हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स। गेस कीजिए क्या आने वाला है। उम्मीद कर रही हूँ आप सब मेरे साथ क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं। So option four, option number D इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। कोचिंग आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई है, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, ताकि अगली वीडियो आप तक आ पहुँचे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, निम्न में से कौन सा सिद्धांत बाल विकास में वातावरण से संबंधित कारकों को ही महत्व देता है? ऑप्शन ए है विकास क्रम की एक रूपता का सिद्धांत, ऑप्शन बी सामाजिक अधिगम सिद्धांत, ऑप्शन सी निरंतरता का सिद्धांत और ऑप्शन डी है हमारे पास परस्पर संबंध का सिद्धांत। सो फ्रेंड्स हमें इसका करेक्ट आंसर लगाना है। करेक्ट आंसर कौन सा है? I think आप भी सभी मेरे साथ सॉल्व करते जा रहे हैं, क्वेश्चन आपके सही निकल रहे होंगे, उम्मीद ऐसी कर रही हूँ मैं आपसे। सो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा सामाजिक अधिगम सिद्धांत। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 5। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या पूछ रहा है हमसे? अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से का हिस्सा है। सो अवधारणाओं का विकास जो मुख्य रूप से हिस्सा है, हमें उसका बताना है कि ये किसका हिस्सा है। तो ऑप्शन नंबर ए है बौद्धिक विकास, बी शारीरिक विकास, सी सामाजिक विकास, डी संवेगात्मक विकास। हमें इसका करेक्ट आंसर चूज करना है फ्रेंड्स।
कई बार हमारे सामने आंसर होता है लेकिन फिर भी हम गलत कर देते हैं, ये हमारी बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। कन्फ्यूज़न हमारा बहुत बड़ा इशू है। सो हमें कंफ्यूज्ड नहीं होना है। ऑप्शन आंसर हमारे सामने है, बस एक चूज़ करना है। क्वेश्चन को पढ़ो अच्छे से, एक नहीं एक बार नहीं दो बार पढ़ लो, लेकिन हमें ऑप्शन करेक्ट लगाना है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? बौद्धिक विकास। चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, अनुवांशिकता के मूल संवाहक माने जाते हैं। Option A G protein, B vitamin, C genes और डी कार्बोहाइड्रेट। सो ऑब्वियसली हमें पता चल रहा है क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे। हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो अनुवांशिकता के मूल संवाहक माने जाते हैं वो कौन से, हमें वो बताने। सो प्रोटीन इसका नहीं हो सकता, विटामिन नहीं हो सकता, कार्बोहाइड्रेट इसका नहीं हो सकता। ऑब्वियसली आपने गेस कर लिया है फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? Option number C. So option number C इसका करेक्ट आंसर होगा जीन्स। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, वंशानुक्रम तथा वातावरण परस्पर है। सो, हमें वंशानुक्रम का बताना है, वातावरण परस्पर है। ऑप्शन ए निर्भर, बी पूरक, सी सहयोगी और डी यह सभी। सो फ्रेंड्स प्लीज गेस कीजिए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन हम सॉल्व कर रहे हैं, इसका करेक्ट ऑप्शन को क्या होने वाला है फ्रेंड्स प्लीज गेस कीजिए। देखिए वंशानुक्रम तथा वातावरण परस्पर होते, निर्भर भी होते, पूरक भी होते और सहयोग भी होते। सो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा यह सभी। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही होगी और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, कौन सा कारक मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित नहीं करता है? ऑप्शन ए शारीरिक, बी सामाजिक, सी धार्मिक और डी आकस्मिक। जो कारक है मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित नहीं करता है वो कारक हमें बताना है। सो फ्रेंड्स तैयार हो जाइए आंसर के लिए। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा धार्मिक। धार्मिक जो है वो मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित नहीं करता, ये एक कारक है। चलिए बढ़ते हैं हम अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, सामाजिक व्यक्तित्व का विकास करने वाली प्रक्रिया कहलाती है। ऑब्वियसली आपने इसका आंसर गेस कर लिया है। फ्रेंड्स प्लीज़ क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है उसी के बाद हमें ऑप्शन को देखना है। पहले क्वेश्चन को पढ़िए, सामाजिक व्यक्तित्व का विकास करने वाली प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन ए सामाजिकरण, बी व्यक्तिकरण, सी उदारीकरण और डी निजीकरण।
तो जो समाज का विकास कर रही है वो क्या होगी? समाजीकरण। कौन सी प्रक्रिया कहलाएगी वो? ऑप्शन ए समाजीकरण। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा question number ten. Friends please channel को सब्सक्राइब कीजिए, आपके लिए टीचिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए आने वाली है, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षण की प्रक्रिया एक त्रिस्तरीय प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत आता है ऑप्शन ए छात्र, बी शिक्षक, सी पाठ्यक्रम और डी यह सभी। हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स। इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? जो शिक्षण की प्रक्रिया प्रक्रिया है एक स्तरीय प्रक्रिया है जिसके अंदर क्या क्या आते हैं? ऑब्वियसली छात्र आएंगे, शिक्षक आएंगे और सी पाठ्यक्रम भी आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, यह सभी इसमें आने वाला है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसी विशेष में किसी बच्चे में समाजीकरण का प्रथम स्रोत क्या है? हमें इसका आंसर बताना है। किसी बच्चे में समाजीकरण का प्रथम स्रोत क्या है? ऑप्शन ए है परिवार, बी स्कूल, सी मंदिर और डी जंगल। So friends please correct answer को बताइए, चूज कीजिए। उम्मीद कर रही हूँ आप सभी मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा किसी भी बच्चे का जो समाजीकरण प्रथम स्रोत होता है वो उसका घर परिवार होता है। बच्चे का सबसे पहला समाजीकरण उसके घर परिवार से होता है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पुनर्बलन सिद्धांत है। Option A Skinner, B Maslow, C Woodworth और डी थॉर्नडाइक। सो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स। पुनर्बलन का सिद्धांत किसका है? वो है, आप भी गेस कीजिए क्या होने वाला है इसका करेक्ट आंसर। ऑब्वियसली जिस जिसका भी ए ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है, स्किनर इसका करेक्ट आंसर। पुनर्बलन सिद्धांत किसने दिया था? वो था स्किनर। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बुद्धि से संबंधित द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन निम्न में से किसने किया था? Option A Binet, B Spearman, C Stern और डी जीन पियाजे। तो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है फ्रेंड्स कि जो बुद्धि से संबंधित द्विकारक सिद्धांत था वो किसने प्रतिपादन किया था। ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा स्पीयरमैन। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसी छात्र में आयु की विभिन्न अवस्थाओं में उस छात्र का बौद्धिक विकास हमेशा ऑप्शन ए समान रहेगा, बी असमान रहेगा, सी गिरता रहेगा, डी इनमें से कोई नहीं। सो फ्रेंड्स हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है।
फ्रेंड्स प्लीज़ उम्मीद कर रही हूँ आप भी हमारे साथ क्वेश्चन लगा रहे हैं और आपके क्वेश्चन सही निकल रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, असमान रहेगा। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स प्लीज़ अगर अभी आप तक, अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बालक सांवेगिक अभिव्यक्ति प्रस्तुत करता है। ऑप्शन ए रोकर, बी हंसकर, सी रोकर एवं हंसकर दोनों प्रकार से, और डी इनमें से कोई नहीं। तो बालक अपना सांवेगिक सांवेगिक अभिव्यक्ति किससे प्रस्तुत करता है? वो वो होगा ऑप्शन नंबर सी, रोकर और हंसकर दोनों ही तरह से वो अपना सांवेगिक अभिव्यक्ति को प्रस्तुत करता है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? सो फ्रेंड्स हमें इसमें क्या बताना है, जो भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा होती है वो क्या होती है, हमें इसको बताना है कि जो भाषा शिक्षण है उसकी प्रथम कक्षा किसको माना जाता है। जैसा कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि बच्चे की जो प्रथम समाजीकरण होता है वो क्या होता है, घर परिवार। वैसे ही जो भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा होगी ऑब्वियसली वो घर से या परिवार का ही कुछ होगा। सो इस पहले हम इसके ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास पूर्व प्राथमिक कक्षा को, बी प्लेवे इस विद्यालय को, सी घर को, डी उपरोक्त सभी को। सो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है कि जो भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा होती है वो क्या होती है। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपने इसका करेक्ट आंसर चूज कर लिया है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा घर को। चलिए बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टॉपिक के पूरे जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माने जाते हैं, एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और अब भी इनकी पॉसिबिलिटी रहती है कि जो राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 होती है उसके क्वेश्चन एक बनता ही बनता है। सो प्लीज़ फ्रेंड्स क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। ये चैनल आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर आने वाला है। So please subscribe this channel. चलिए बढ़ते क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 दस्तावेज में भाषा के लिए निहित है। ऑप्शन ए एक भाषा, बी द्विभाषा, सी त्रि तीन भाषा और डी है बहुभाषा। तो जो राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 के दस्तावेजों में भाषा के लिए निहित है वो क्या है? वो है बहुभाषा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स। उम्मीद कर रही हूँ आपके ऑप्शन सही निकल रहे हैं। बहुभाषा इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर।
आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे। क्वेश्चन नंबर 18, मानव के व्यक्तित्व पर निम्न में से किसका प्रभाव पड़ता है? हमें क्या बताना है इसमें से, मानव के व्यक्तित्व पर किसका प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए है हमारे पास केवल परिवार का, बी केवल समुदाय का, ऑप्शन सी है हमारे पास परिवार एवं समुदाय दोनों का, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं या इनमें से किसी का नहीं। तो जो मानव का व्यक्तित्व है उसका जो प्रभाव है वो सभी का पड़ता है, जैसे कि परिवार का भी उस पर इफेक्ट पड़ेगा और समुदाय दोनों का इस पर इफेक्ट पड़ता है जो मानव का व्यक्तित्व है। सो ऑब्वियसली हमारा करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, परिवार एवं समुदाय दोनों का इफेक्ट मानव व्यक्तित्व पर पड़ता है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे? क्वेश्चन नंबर 19 यह पूछ रहा है प्रत्येक व्यक्ति में भाषा के विकास की अवस्थाएं पाई जाती है। क्या बोल रहा है? प्रत्येक व्यक्ति में भाषा के विकास की अवस्थाएं पाई जाती है। ऑप्शन ए समान अवस्थाएं, बी भिन्न भिन्न अवस्थाएं, सी सामान्य तथा भिन्न दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। इसके पहले मैं आपको बता दूं, जो हर व्यक्ति की अलग-अलग विशेषता होती है, उसकी अलग अवस्था होती है, उसकी अलग भाषा होती है। सो कभी भी समान अवस्था किसी भी व्यक्ति की नहीं मिलती है। सो हमेशा हर व्यक्ति की भिन्न भिन्न अवस्था ही पाई जाती है। फ्रेंड्स, उम्मीद कर रही हूँ वीडियो आपको पसंद आई है और आप सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 20 हमारा, निम्नलिखित में से किस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता का विकास अपने चरमोत्कर्ष पर होता है? तो हमें इसका बताना है कि जो अवस्था, किस अवस्था में भाषा संबंधी योग्यता का विकास अपने चम-, चरमोत्कर्ष पर रहता है। सो ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए है इसका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन बी है इसका इंद्रियजनित गामक अवस्था, ऑप्शन सी है इसका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन डी है इसका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। सो फ्रेंड्स, भाषा का सबसे ज़्यादा विकास कब हो, कब होता है वो बताना हमें, तो वो है ऑप्शन नंबर ए औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। इस अवस्था में बालक की जो भाषा का संबंधी योग्यता का विकास होता है वो अपने चरमोत्कर्ष पर रहता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, उम्मीद कर रही हूँ वीडियो बहुत पसंद आई होगी आपको। सो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ top teachers coaching classes, and please subscribe करना ना भूलें। Thank you.